Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक flat mop. Flat mop को यूज़ करने के काफ़ी सारे बेनिफिट है, जैसे कि आप हाथ से पोता मारते हो तो बैक में पेन होना या फिर काफ़ी सारे कॉर्नर छूट जाना, फर्नीचर के नीचे हाथ नहीं पहुंचता है तो वहाँ काफ़ी टाइम तक पोता भी नहीं लगता है। तो ये सारे प्रॉब्लम के सोल्यूशन है flat mop. और मेन हमारा टाइम का सबसे ज़्यादा बचत होता है flat mop को यूज़ करने से। तो आप भी सोचो कोई अच्छा सा flat mop परचेस करने के लिए जो कि बकेट लेस रहे, जिसके अंदर हमें कोई भी बकेट को भी नहीं यूज़ करना पड़े और स्क्वीज़ का ऑप्शन भी अंदर लगा रहे। तो नेट पे काफ़ी सारे आपको flat mop देखने को मिल जाएंगे, पर आप कंफ्यूज हो कि कौन सा वाला परचेस करें, कौन सा वाला नहीं परचेस करें। तो इस वीडियो में मैं आपका पूरा कंफ्यूजन जो कि क्लियर कर दूंगा। तो मैं लेके आया हूँ आपके लिए UPC ब्रांड की ओर से आने वाला flat mop विथ स्क्वीज वाला, जिसके अंदर आपको कोई भी बकेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहला हम करेंगे अनबॉक्सिंग, बाद में फिर इसे असेंबल करके मैं आपको डिटेल रिव्यू भी बता दूंगा किस तरह से यूज़ करना और यूज़ करने के बाद में क्या-क्या बेनिफिट देखने को मिल रहे हैं। तो बॉक्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा एक क्लीनिंग हेड, दो एक्सटेंशन रोड और दो microfibre pad. Cleaning head की बॉडी जो कि हमारा एल्यूमिनियम मटेरियल से बनी हुई है, जिसके कारण हमारा क्लीनिंग हेड बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का है। एज कंपेयर टू मार्केट में आपको बहुत सारे flat mop मिल जाएंगे, पर इनका जो क्वालिटी है ओवरऑल प्लास्टिक का होता है। एल्यूमिनियम मटेरियल यूज करने के कारण इसका क्लीनिंग हेड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एज कंपेयर टू दूसरे प्लास्टिक वाले flat mop से। वाटर को स्क्वीज करने के लिए क्लीनिंग हेड के ऊपर ही हमारा स्क्वीजिंग मैकेनिज्म लगा हुआ है। इसकी क्वालिटी भी बहुत ही प्रीमियम है, इसको यूज करके हमारे ईजिली flat mop को स्क्वीज कर सकते हैं। साथ में जो आते हैं हमारा एक्सटेंशन रोड, उसकी क्वालिटी है हमारी ओवरऑल स्टील की। इसके अंदर कोई भी आपको आयरन वगैरह का यूज़ नहीं किया गया है, तो आप इसे जो कि मैग्नेट लगा के टेस्ट भी कर सकते हो। अभी स्टील की क्वालिटी बहुत ही प्रीमियम है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी है, तो कभी भी लाइफ में आपको जंग वगैरह या फिर रस्टिंग वगैरह होने का भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा। इसके साथ में आते हैं आपको दो माइक्रोफाइबर पैड। ये माइक्रोफाइबर पैड की क्वालिटी बहुत ही प्रीमियम है एज कंपेयर टू हम कोई भी दूसरे flat mop मार्केट में मिलते हैं। उनके साथ में जो माइक्रोफाइबर पैड आते हैं वो बहुत ही पतले होते हैं, पर ये वाले माइक्रोफाइबर पैड हमारे बहुत ही थिक है, जिसके कारण आपको डस्ट क्लीन करना हो या फिर पोता मारना हो या फिर कोई भी पानी गिर गया है ऑलरेडी उसे आपको साफ करना हो, तो ये तीनों काम आपका ये माइक्रोफाइबर पैड के थ्रू हो जाएगा। माइक्रोफाइबर पैड ये जो कि रीयूजेबल है, तो इजीली आप इसे निकाल के वॉश भी कर सकते हो, वॉशिंग मशीन के थ्रू वॉश कीजिए या फिर अपने हैंड वॉश के थ्रू भी आप वॉश कर सकते हो। अब इसे असेंबल करना बहुत ही सिंपल है। सबसे पहला आपको जो कि क्लीनिंग हेड ले लेना है, इसके बाद में फिर इसको आपको स्क्वीजिंग मैकेनिज्म से बाहर निकाल देना है। बाहर निकालना बहुत ही सिंपल है, आप बाहर निकाल के भी इसे ज्वाइन कर सकते हो, विदाउट बाहर निकाले भी ज्वाइन कर सकते हो, पर मैं आपको बाहर निकाल के भी बता देता हूँ जिससे कि आपको समझने में इजी पड़े। तो क्लीनिंग हेड को बाहर निकालने के पहले मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि हमारे स्क्वीजिंग वाला क्लीनिंग हेड के साथ में लगा हुआ है, तो लास्ट टू लास्ट हमारा क्लीनिंग हेड इतना बाहर जाएगा, इससे ज़्यादा बाहर नहीं जाएगा। काफ़ी लोग को प्रोडक्ट देख के लगता रहेगा कि क्लीनिंग हेड हमारा पूरा बाहर निकल जाएगा, पर ऐसा नहीं है। तो जैसे कि मैं आपको रिमूव करके भी शो कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो इस तरह आपको रिमूव कर लेना है। और पीछे की साइड में आप देख सकते हो आपको कुछ इस टाइप का होल्डर लगा रहेगा, जो कि हमारे क्लीनिंग हेड और स्क्वीजिंग मैकेनिज्म दोनों को अटैच किए रहेगा। क्लीनिंग हेड की लेंथ की बात करें तो कंप्लीट इसके अंदर 16 इंच आपको देखने को मिल जाएगा। एज कंपेयर टू मार्केट में बहुत सारे Flat Mop है, तो दूसरे Flat Mop अराउंड आपको 13 से 14 इंच तक का क्लीनिंग हेड देता है। तो क्लीनिंग हेड की लेंथ ज़्यादा होने के कारण आपका काम और भी जल्दी और फास्ट होएगा। फिर उसके बाद में आपको माइक्रोफाइबर पैड को लेना है, अब इसको क्लीनिंग हेड के ऊपर जो कि लगाना है। तो काफ़ी सारे दूसरे Flat Mop आते हैं, उसके अंदर हमें क्लीनिंग हेड के ऊपर जो कि डायरेक्ट माइक्रोफाइबर स्टक करने का ही ऑप्शन आता है, पर इसके अंदर आपको स्टक करने का ऑप्शन भी मिलता है और साइड में हुक भी देखने को मिल जाता है। तो उस हुक के अंदर भी आपको माइक्रोफाइबर पैड को लगा देना है, तो जिससे कि माइक्रोफाइबर पैड हमारा क्लीनिंग हेड से प्रॉपरली अटैच रहेगा। जैसे कि दूसरे वाले Flat Mop आते हैं तो उनमें से जो माइक्रोफाइबर पैड कुछ टाइम बाद में निकल जाता है, 2-3 महीना यूज़ करने के बाद में, पर इसके अंदर से जो कि आपका कभी नहीं निकलेगा और बहुत ही लॉन्ग टाइम तक चलेगा। लगाना बहुत ही सिंपल है। एक साइड में 3 हुक है, इसके अंदर आपको माइक्रोफाइबर पैड के 3 पॉकेट है वो डाल देना और दूसरे साइड में आपको जो कि बटन जैसा देखने को मिलेगा, तो उस बटन पे आपको प्रेस करके जो 3 हुक है वो अपर साइड में जो कि मूव हो जाएंगे, थोड़े से बाहर निकल जाएंगे। इसके बाद में आपको थोड़ा सा प्रेशर लगा के टर्न करना है। टर्न करने के बाद में उस माइक्रोफाइबर पैड का दूसरा साइड भी आपको इस हुक के अंदर जो कि पॉकेट के अंदर डाल देना है, तो जिसके कारण आपका एकदम properly microfibre pad cleaning head से अटैच हो चुका है। फिर रॉड को असेंबल करना बहुत ही सिंपल है। जो हमारा लॉन्गेस्ट रॉड है वो आएगा मिडल में, जो हमारा शॉर्टेस्ट रॉड है वो आएगा हमारा अपर साइड में। सो इस तरह हमारा कंप्लीट इंस्टॉलेशन हो जाता है Flat Mop का। तो कुछ इस टाइप का Flat Mop आपको इंस्टॉलेशन के बाद में दिखेगा। अब इस Flat Mop के अंदर ही स्क्वीजिंग मैकेनिज्म लगा हुआ है, तो इसको आप 3 डिफरेंट टाइप से यूज़ कर सकते हो। सबसे फर्स्ट आता है Bucket के अंदर आप डीप करके इसे जो कि क्लीन कर सकते हो। दूसरा आता है आपको नल के नीचे या फिर टैप के नीचे रख के इसे क्लीन कर सकते हो। और तीसरा ऑप्शन आता है आपके पास नॉर्मली जो हमारा Bucket होता है स्मॉल साइज का, जिसके थ्रू आप वाटर डाल के इसे क्लीन कर सकते हो। तो तीनों तरीके बहुत ही सिंपल है, जो आपको कंफर्टेबल लगे वो यूज़ कर सकते हो। तो नेक्स्ट आता है इसे यूज़ कैसे करना है। तो काफ़ी लोग जो कि Flat Mop परचेस कर लेते हैं पर उसे प्रॉपर तरीके से यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो जैसे कि पहले लोग पोता हाथ से मारते थे तो हाथ को वो राइट और लेफ्ट साइड डायरेक्शन में जो कि मूव करते हैं, पर Flat Mop को आपको राइट और लेफ्ट साइड डायरेक्शन में मूव नहीं करना है। आप देख सकते हो वीडियो में आपको स्ट्रेट और बैकवर्ड, स्ट्रेट और बैकवर्ड, स्ट्रेट और बैकवर्ड इस डायरेक्शन में मूव करना है, जिससे कि आप बहुत ही प्रॉपर तरीके से Flat Mop के थ्रू अपने सरफेस को क्लीन कर पाओगे और 1 से 2 डे में आप इसमें एक्सपर्ट हो जाओगे। तो अब आता है इसका टेस्टिंग। तो आप देख सकते हो सरफेस पे काफ़ी सारा सॉस गिरा हुआ। अभी सॉस को क्लीन करना है तो इस Flat Mop के थ्रू बहुत ही सिंपल तरीके से जो सारा का सारा सॉस है हमारे माइक्रोफाइबर पैड में जो कि अटैच हो जा रहा है और हमें बार बार जो कि पानी वगैरह को यूज भी नहीं करना पड़ रहा है। इसी तरह आपके फ्लोर पे धूल मिट्टी या फिर कोई डस्ट भी गिरा हो तो आप इस Flat Mop को जो कि एक झाड़ू की तरह भी यूज कर सकते हो। तो सरफेस पे जितने भी मिट्टी वगैरह है वो सभी को क्लीन करने के लिए, फिर आपका रूम है उसके सरफेस को आपको क्लीन करना है डस्ट वगैरह को, तो इस Flat Mop के थ्रू सारे डस्ट को वन साइड में, कॉर्नर में या फिर डस्टबिन के साइड में आप लेके जा सकते हो। तो ये Flat Mop को आप एक झाड़ू की तरह भी यूज कर सकते हो।
और Flat Mop को यूज़ करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ये कोई भी कॉर्नर में ईजिली क्लीन कर लेता है। तो जैसे कि आप हाथ से पोता मारते हो तो आप बहुत सारे कॉर्नर वाले पार्ट रहते हैं वो छोड़ देते हो, वहाँ हमारा हाथ नहीं पहुँचता या फिर हमें बहुत ही ज़्यादा बैंड होना पड़ता है। पर Flat Mop के थ्रू आपका जो कि डेस्क का टेबल हो या फिर आपका बेड हो या फिर आपका जो कि टी टेबल, डाइनिंग टेबल, कोई भी टेबल हो, इसके नीचे आप ईजिली आपका Flat Mop पहुंच जाएगा और ईजिली वो सरफेस को भी क्लीन कर लेगा जहां आपने काफ़ी लॉन्ग टाइम तक पोता नहीं मारा होगा। और दूसरा बेनिफिट ये है, काफ़ी लोग अपने सरफेस पे, फ्लोर पे पोता मारते हैं पर वो कभी भी अपने वॉल के स्कर्टन पे पोता नहीं मारते, तो वो कभी भी क्लीन नहीं होता, अधिकतर वो जो कि डार्क हो जाता है या फिर उसका कलर जो कि डल हो जाता है। तो इस Flat Mop के थ्रू आप जो कि अपने वॉल के स्कर्टन पे भी बहुत ही ईजी तरीके से पोता मार सकते हो। सिंपल है, आप अपने लेग से जो कि इसे थोड़ा सा टर्न कर देना है, इसके बाद में फिर आपके जो स्कर्टन है वो भी क्लीन रहेंगे। और ये 360 डिग्री रोटेटिंग Flat Mop है, ईजिली सभी कॉर्नर में चले जाएगा और ईजिली सभी कर्टन को क्लीन कर देगा। तो जहां आपको पहले 100 फीट स्क्वायर फीट जगह को क्लीन करने में 8 से 10 मिनट लगते थे, इस Flat Mop के थ्रू आपका काम बहुत ही फास्ट हो जाएगा। विद इन 1 से 1.5 मिनट में आपका जो कि 100 फीट स्क्वायर फीट जगह क्लीन हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैंने इस Flat Mop के बारे में आपको सभी चीज़ें बता दी है और कुछ भी चीज़ मैं भूल गया हूँ तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये UPC ब्रांड का बकेटलेस Flat Mop की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप परचेस करना चाहते हो तो आप परचेस कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, तो वीडियो अच्छा लगा तो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you so much for watching this video.